Good morning students, how are you बेटा? आई होप आप स्वस्थ होंगे। आज बेटा एसएसटी में पॉलिटिकल साइंस का फर्स्ट चैप्टर सत्ता की साझेदारी के ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो पहले लेते हैं बेटा सत्ता की साझेदारी का अर्थ। जब किसी शासन व्यवस्था में हर सामाजिक समूह और समुदाय की भागीदारी सरकार में होती है तो इसे हम क्या कहेंगे? सत्ता की साझेदारी कहेंगे। लोकतंत्र का एक प्रकार से मूल मंत्र है सत्ता की साझेदारी। किसी भी लोकतंत्र सरकार में हर नागरिक का हिस्सा होता है, यह हिस्सा भागीदारी के द्वारा ही संभव हो पाता है। इस प्रकार की शासन व्यवस्था में नागरिकों को इस बात का अधिकार होता है कि शासन के तरीकों के बारे में उनसे सलाह ली जाए। तो यहाँ पर हमने क्या बताया? सत्ता की साझेदारी का अर्थ। अब बेटा हम बात करते हैं बेल्जियम जो समाज है उसकी जातीय बनावट के ऊपर। तो देखो बेटा, बेल्जियम एक प्रकार से यूरोपीय महाद्वीप का एक छोटा सा देश है, एक छोटा सा देश है। देश की कुल आबादी, देश की कुल आबादी का उनसठ फीसदी, उनसठ फीसदी हिस्सा कौन से क्षेत्र में रहता है बेटा? फ्लेमिश, फ्लेमिश इलाके में रहता है। और क्या बोलता है बेटा, कौन सी भाषा बोलता है? डच बोलता है बेटा। कौन सी भाषा बोलता है? डच बोलता है। और शेष जो है चालीस फीसदी, चालीस फीसदी हिस्सा कौन से क्षेत्र में रहता है बेटा? वेलोनिया, वेलोनिया क्षेत्र में रहता है, वेलोनिया क्षेत्र में रहता है। और क्या बोलता है बेटा वो? फ्रेंच भाषा बोलता है। कौन सी भाषा? फ्रेंच भाषा बोलता है। ठीक है। शेष हम देखते हैं बेटा, शेष एक प्रतिशत, शेष एक प्रतिशत जो जर्मन बोलते हैं। और उसकी जो राजधानी का नाम क्या है बेटा? उसकी राजधानी बेटा ब्रुसेल्स, मतलब बेल्जियम की राजधानी का नाम क्या है बेटा? ब्रुसेल्स। ब्रुसेल्स में हम देखते हैं अस्सी फीसदी लोग, अस्सी फीसदी लोग क्या बोलते हैं बेटा? अस्सी फीसदी लोग फ्रेंच बोलते हैं, जबकि बीस फीसदी लोग, बीस फीसदी लोग क्या बोलते हैं? डच भाषा बोलते हैं। तो ये क्या होगी बेटा? बेल्जियम समाज की जो है जातीय बनावट। ठीक है, आगे चलते हैं।
बेल्जियम की साझेदारी के बारे में। देखो बेटा, बेल्जियम की साझेदारी ऐसी भाषाई विविधता कई बार संस्कृति और राजनीतिक झगड़े का कारण बन जाती है, परंतु बेल्जियम के लोगों ने एक नवीन प्रकार की शासन पद्धति अपना कर संस्कृति विविधता एवं क्षेत्रीय अंतरों से होने वाले आपसी मतभेदों को दूर कर लिया है। उन्हें बार बार संविधान में संशोधन इस प्रकार से किया कि किसी भी व्यक्ति का बेगापन मन अलगावपन का एहसास न हो और सभी मिलजुल कर रह सके। सारा विश्व बेल्जियम की इस साझेदारी की मतलब दाद देता है, मतलब यहाँ तक कि बड़ाई करता है बेटा। आगे चलते हैं श्रीलंका में समाज की जाति बनावट। अब हम श्रीलंका के जो जाति बनावट के ऊपर लेते हैं। देखो बेटा, श्रीलंका एक द्वीपीय देश है जो कि हम देखते हैं सिंहली समुदाय। सिंहली जो समुदाय का कितना फीसदी बेटा? चौहत्तर फीसदी। कितना? चौहत्तर फीसदी। सिंहली कितने हैं? चौहत्तर। और तमिल कितने फीसदी हैं बेटा? अठारह फीसदी हैं, अठारह फीसदी हैं, ठीक है। और इसमें मैं आपको बता दूं अठारह फीसदी में से तेरह जो फीसदी है श्रीलंकाई मूल तमिल है और पाँच फीसदी जो है भारतीय हिंदुस्तानी तमिल है, ठीक है बेटा। तो इसकी आबादी कोई मतलब हम अगर बात करें इसकी आबादी दो करोड़ के लगभग है, यानी कि हरियाणा के बराबर। बेल्जियम की बात ही यह भी कई जाति समूह के लोग रहते हैं। जैसे मैंने आपको बताया देश की आबादी का चौहत्तर फीसदी सिंहली, जबकि अठारह फीसदी तमिल है। बाकी भाग अन्य छोटे छोटे जाति समूह जैसे ईसाई, मुसलमान का है। देश युद्ध पूर्व भागों में तमिल लोग अधिक हैं, जबकि देश के बाकी हिस्सों में सिंहली लोग बहुसंख्यक है। मतलब यहाँ पर अधिकतर बहुसंख्यक समुदाय किसका है? सिंहली है बेटा। और यदि श्रीलंका में लोग चाहते तो भी बेल्जियम की बातें अपनी जाति मसले का कोई उचित हल निकाल सकते थे, परंतु वहाँ की बहुसंख्यक समुदाय सिंहलियों ने अपने बहुसंख्यकवाद को दूसरों पर थोपने का प्रयत्न किया है, जिससे वहाँ क्या किस प्रकार की स्थिति उत्पन्न होती है बेटा? गृह युद्ध जैसी स्थिति उत्पन्न होती है। क्यों होती है बेटा? क्योंकि सिंहली को अधिक प्राथमिकता दी गई है बेटा। क्या दी गई है? प्राथमिकता। सिंहली वर्ग को क्या दी गई है? प्राथमिकता दी गई है। और यहाँ तक कि हम देखते हैं सिंहलियों ने अपने बहुसंख्य को दूसरों पर थोपने का प्रयत्न किया, जिससे वहाँ गृह युद्ध जैसी स्थिति देखने को मिलती है। आज भी थोपने का नाम जो है नहीं ले रहा। तो हम देखते हैं बेटा, थमने का नाम नहीं लिया रहा बेटा, वहाँ पर आज भी ऐसी स्थिति देखने को मिलती है, मतलब जातीय आधार पर जो संघर्ष देखने को आज भी देखने को मिल रहे हैं। अब बात आती है श्रीलंका में बहुसंख्यक वाद। देखो बेटा, मैं आपको बताऊँ श्रीलंका में गृह युद्ध जैसी स्थिति क्यों उत्पन्न होती है, क्योंकि श्रीलंका में हम देखते हैं सिंहली को प्राथमिकता दी गई, सिंहली को राजभाषा घोषित किया गया। क्या किया गया? राजभाषा। और राजभाषा कब घोषित किया गया? उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है।
जिससे जो है तमिल लोगों में अलगावपन उत्पन्न हुआ। अगर क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि भी तमिल लोगों में अलगावपन क्यों महसूस हुआ, ठीक है, अलगावपन क्यों जो है स्थापित हुआ, तो उसके पीछे रीज़न ये है कि बहुसंख्य का जैसे हम अर्थ लें, बहुसंख्य जिस समुदाय की संख्या अधिक होती है उसे क्या कहते हैं बेटा, बहुसंख्यकवाद। तो बहुसंख्यवाद का अर्थ है बहुसंख्य समुदाय मनचाहे ढंग से देश का शासन चला सकता है, अल्पसंख्यक समुदाय की अवहेलना करके। अगली बात आती है, सिंहलियों को विश्वविद्यालयों में सरकारी नौकरी में प्राथमिकता दी गई। सिंहलियों को एकमात्र राजभाषा घोषित कर दिया गया, जिससे तमिलों को अवहेलना हुई। और नेक्स्ट 1956 में एक कानून पास करके सिंहली समुदाय की सर्वोच्च स्थापित करने हेतु मतलब राजभाषा घोषित कर दिया गया। और नए संविधान में यह प्रावधान किया गया कि सरकार बौद्ध मठ को संरक्षण और बढ़ावा देगी। इन बातों के कारण ही तमिल लोगों में क्या हुआ बेटा, तमिल लोगों में अलगावपन उत्पन्न हुआ। आपसे ये पूछा जाए तमिल लोगों में अलगावपन कैसे उत्पन्न हुआ, तो आप यही स्टेप देंगे। अगली बात आती है भारत में सत्ता की साझेदारी। देखो बेटा, भारत में सत्ता की साझेदारी पहला लेते हैं, भारत में लोकतंत्र शासन व्यवस्था है। यहाँ के नागरिक सीधे मताधिकार के माध्यम से अपने प्रतिनिधि चुनते हैं। लोगों द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि एक सरकार को चुनते हैं। इस तरह से इस एक चुनी हुई सरकार रोजमर्रा का शासन चलाती है और नए नियम बनाती है या पुराने नियमों और कानूनों में संशोधन करती है। नेक्स्ट, किसी भी लोकतंत्र में हर प्रकार की जो राजनीतिक शक्ति का स्रोत प्रजा होती है। यह लोकतंत्र एक का एक मूलभूत सिद्धांत भी है। ऐसी शासन व्यवस्था में लोग स्वराज्य की संस्थाओं के माध्यम से अपने आप पर शासन करते हैं। एक समुचित लोकतंत्र सरकार में समाज के विविध समूह और मतों को उचित सम्मान दिया जाता है। इसलिए लोकतंत्र में यह जरूरी हो जाता है कि राजनीतिक सत्ता का बंटवारा अधिक से अधिक नागरिकों के बीच हो। तो भारत में सत्ता की साझेदारी क्यों ज़रूरी है, तो वो बातें हमने बताई, क्योंकि हम देखते हैं कि भारत में काफ़ी विविधता भी पाई गई है बेटा, भिन्नता भी पाई गई है। यहाँ तक कि भारत एक विशाल देश है, लोकतंत्र देश है, तो इन बातों के कारण वहाँ पर सत्ता की साझेदारी होना ज़रूरी होता है। अब यहाँ पर बात आती है सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन काफ़ी बार जो है सीबीएसई में जो है पेपर में पूछ लिया जाता है, तो ध्यान देंगे। सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है बेटा। सबसे पहले हम देखते हैं समाज में समाज में सौहार्द और शांति बनाए रखने के लिए। सबसे पहले हम देखते हैं समाज में शांति स्थापित करने के लिए सत्ता की साझेदारी जरूरी है। इससे विभिन्न सामाजिक समूह में टकराव को कम करने में मदद मिलती है। मतलब शांति बनाए रखने के लिए और विभिन्न समुदायों में टकराव को कम करने के लिए सत्ता की साझेदारी आवश्यक है। नेक्स्ट, किसी भी समाज में बहुसंख्य के आतंक का खतरा बना रहता है और बहुसंख्य का आतंक न केवल अल्पसंख्यक समूह को तबाह करता है बल्कि स्वयं को भी तबाह कर देता है। तो सत्ता की साझेदारी के माध्यम से बहुसंख्य के आतंक से बचा जा सकता है, तो इसलिए भी जो सत्ता की साझेदारी आवश्यक है। नेक्स्ट तीसरी बात आती है बेटा, लोगों की आवाज़ ही लोकतांत्रिक सरकार की नींव बना नींव बनाती है। इसलिए यह कहा जा सकता है कि लोकतंत्र की आत्मा का सम्मान रखने के लिए, लोकतंत्र की जो है आत्मा का सम्मान रखने के लिए क्या सत्ता की साझेदारी जरूरी है। तो हम देखते हैं सत्ता की साझेदारी एक प्रकार से लोकतंत्र की आत्मा है। ठीक है बेटा, मतलब सत्ता की साझेदारी है तो ही लोकतंत्र कायम है, अन्यथा नहीं। तो इसलिए जो है लोकतंत्र की आत्मा का सम्मान रखने के लिए सत्ता की साझेदारी जरूरी हुई। नेक्स्ट, सत्ता की साझेदारी के दो कारण होते हैं, एक साझेदारी भरा कारण, दूसरा नैतिक कारण। मतलब एक युक्तिपरक कारण और दूसरा नैतिक कारण। सत्ता की साझेदारी की साझेदारी भरा कारण है समाज में टकराव और भविष्य के आतंक को रोकना। सत्ता की साझेदारी बड़ा कारण क्या है? समाज में टकराव और भविष्य के आतंक को रोकना। और सत्ता की साझेदारी का नैतिक कारण है लोकतंत्र का आत्मा का अनुसरण रखना। तो इन दोनों कारणों के लिए भी सत्ता की साझेदारी जरूरी है। तो ये अगर ये पूछा जाता है सत्ता की साझेदारी क्यों जरूरी है, आवश्यक है, तो आप ये आंसर देंगे। अब अगली बात आती है बेटा, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। इन दोनों क्वेश्चनों में से बेटा एक क्वेश्चन जो है जरूर पेपर में एग्जाम में आ जाता है। तो ध्यान देंगे सत्ता की साझेदारी के रूप। सत्ता की साझेदारी के बेटा चार रूप हैं। उन चार रूपों के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले लेते हैं लोकतंत्र में शासन विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा होता है। उदाहरण के लिए हम देखते हैं बेटा विधानपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच सत्ता का बंटवारा। इस प्रकार के बंटवारों को हम क्या, सत्ता के विभिन्न अंग एक स्तर पर रहकर अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं, इसलिए इस प्रकार के बंटवारे को हम क्या कहेंगे, क्षैतिज बंटवारा। क्षैतिज बंटवारा क्या कहेंगे, विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा ही क्षैतिज बंटवारा कहलाता है। क्लियर। नेक्स्ट, शासन के विभिन्न अंगों के बीच सत्ता के बंटवारे से यह सुनिश्चित हो जाता है कि शासन के किसी भी एक अंग के पास असीमित शक्ति न हो। यह विभिन्न स्थानों के बीच शक्ति संतुलन को सुनिश्चित करता है। ठीक है। नेक्स्ट, अगली बात आती है, कार्यपालिका सत्ता का उपयोग करती है लेकिन वह संसद के अधीन होती है। संसद को कानून बनाने का अधिकार प्राप्त होता है लेकिन उस, उसे जनता को जवाब देना होता है। न्यायपालिका इन दोनों से स्वतंत्र होती है। ठीक है, न्यायपालिका का काम होता है यह देखना कि विधानपालिका और कार्यपालिका सभी नियमों का सही ढंग से पालन कर रही है या नहीं कर रही। तो ये क्या है, सत्ता के जो है विभिन्न रूप।
अब देखो बेटा, एक मैं आपको बता दूँ ऊर्ध्वाधर वितरण। ऊर्ध्वाधर वितरण क्या होता है? सत्ता जो है विभिन्न सत्रों के बीच जो है बांटी जाती है, जैसे केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार, ठीक है। तो विभिन्न सत्रों के बीच सत्ता का बंटवारा भी क्या है? ऊर्ध्वाधर वितरण। तो ये भी सत्ता के साझेदारी का एक जो है रूप हुआ। एक हम देखते हैं विभिन्न जाति समूह के बीच सत्ता का बंटवारा भी क्या है? सत्ता के जो है एक रूप है, ठीक है। तो ये क्या बताया हमने? सत्ता की साझेदारी के भिन्न भिन्न रूप, भिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा। भारत जैसे विशाल देश में सरकार चलाने के लिए यह जरूरी हो जाता है कि सत्ता का विकेंद्रीकरण हो। भारत सरकार को जो है दो मुख्य स्तरों में बांटा गया है, केंद्र और राज्य सरकार। केंद्र सरकार पर पूरे राष्ट्र की जिम्मेदारी होती है। गणराज्य के विभिन्न इकाइयों की जिम्मेदारी राज्य सरकार पर होती है। दोनों सरकारों के अधिकार क्षेत्र से में अलग अलग विषय आते हैं, तो कुछ ऐसे विषय भी होते हैं जो साझा लिस्ट में रहते हैं, पर जिन पर जो है राज्य और केंद्र सरकार दोनों का अधिकार होता है। हम देखते हैं जैसे कि क्या जो सूची है तीन के, हम देखते हैं संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो संघ सूची पर कानून कौन बनाती है बेटा? केंद्र सरकार बनाती है। जबकि राज्य सूची पर कानून कौन बनाती है? राज्य सरकार कानून बनाती है। और समवर्ती सूची पर कानून कौन बनाती है? केंद्र सरकार, राज्य सरकार दोनों मिलकर। लेकिन दोनों में आपस मतभेद उत्पन्न हो जाता है तो किसको प्राथमिकता दी जाती है? केंद्र सरकार को प्राथमिकता दी जाती है। अब बात आता है बेटा सामाजिक समूह के बीच सत्ता का बंटवारा, जो कि मैं पहले भी बताया था। भारत विविधता से भरा देश है। यहाँ अनेक प्रकार के भाषाई लोग, सामाजिक या जाति समूह के लोग रहते हैं। इन विभिन्न समूह के बीच भी सत्ता का बंटवारा होता है। समाज के पिछड़े वर्गों को आरक्षण दिया जाता है ताकि सरकारी तंत्र उनका सही प्रतिनिधित्व हो सके। उदाहरण के लिए अल्पसंख्यक समुदाय, अन्य पिछड़ी जातियाँ, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों के लोगों को सरकारी नौकरियों में क्या दिया गया है? आरक्षण प्राप्त होता है। ठीक है, तो इस आधार पर भी सत्ता का जो है जो बंटवारा किया जाता है। नेक्स्ट अगली बात आती है विभिन्न प्रकार के दबाव समूह के बीच सत्ता का बंटवारा। सत्ता का बंटवारा विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के बीच होता है। सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी या सबसे बड़े राजनीतिक गठबंधन को शासन करने का मौका मिलता है। बची हुई पार्टी विपक्ष का निर्माण भी करती है। विपक्ष का काम होता है कि सुनिश्चित करना कि सत्तारूढ़ पार्टी लोगों की इच्छा के अनुसार काम कर रहे करें या नहीं। विभिन्न जो राजनीतिक पार्टियाँ के लोग विभिन्न कमेटियों के अध्यक्ष बनते हैं और यह राजनीतिक पार्टियाँ पार्टियों के बीच जो सत्ता की साझेदारी का एक अच्छा उदाहरण भी देखने को मिलता है।
हम देखते हैं राजनीतिक पार्टियाँ के अलावा देश के कई दबाव समूह होते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि छात्र संगठन, मजदूर यूनियन, ऐसे संगठनों के प्रतिनिधि कई नीति निर्धारक अंगों के भाग बनते हैं। इस तरह से दबाव समूह को भी सत्ता की साझेदारी मिलती है। तो ये अभी हमने क्या बताया बेटा, सत्ता की साझेदारी के विभिन्न रूप बताए। तो पहला रूप क्या होगा बेटा, पहला रूप यहाँ पर क्या लिया गया, सत्ता की साझेदारी का पहला रूप क्या है, क्षैतिज बंटवारा। इसके अंतर्गत क्या बताया बेटा, विभिन्न अंगों के बीच सत्ता को बांटना। ठीक है, ये क्या कहलाया, क्षैतिज जो है बंटवारा। एक होता है ऊर्ध्वाधर वितरण बेटा। ऊर्ध्वाधर वितरण में हम देखते हैं बेटा विभिन्न जो है स्तर की सरकारों के बीच सत्ता का बंटवारा होना, जैसे केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार। ठीक है, तो ये हो गया विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा। ठीक है, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार। फिर तीसरा क्या बताया हमने रूप, भाई सामाजिक समूह के बीच सत्ता का बंटवारा, जैसे कि सामाजिक आधार पर, भाषा आधार पर, जाति आधार पर, जो विभिन्न विभिन्न जो है वर्गों के आधार पर सत्ता को बांटना, तो ये क्या हुआ, मतलब सामाजिक समूह के आधार पर सत्ता का बंटवारा हुआ। और नेक्स्ट अगला हमने लिया क्या, विभिन्न दबाव समूह के आधार पर या आंदोलन के आधार पर भी सत्ता का बंटवारा किया जा सकता है। ठीक है, तो ये हो गए सत्ता की साझेदारी के विभिन्न रूप हो गए बेटा। अब बेटा हम लेते हैं सत्ता के बंटवारे में बेल्जियम मॉडल की कुछ मुख्य बातें क्या है। सत्ता के बंटवारे के बेल्जियम मॉडल, बेल्जियम मॉडल की मुख्य बातें, मुख्य बातें बेटा देखो, सबसे पहले लेते हैं बेटा इसमें मंत्रियों की समान संख्या, मंत्रियों की समान संख्या पहला पॉइंट बेटा। इसमें हम देखते हैं संविधान में इस बात का स्पष्ट प्रावधान किया गया है बेटा, केंद्र सरकार में डच और फ्रेंच भाषा मंत्रियों की संख्या समान रहेगी, मतलब कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, प्रत्येक समूह के जो है मंत्रियों की संख्या बराबर बराबर होगी बेटा। नेक्स्ट दूसरा हम लेते हैं सत्ता की साझेदारी।
केंद्र सरकार की अनेक शक्तियाँ देश के दो इलाकों की क्षेत्रीय सरकार को सुपर्द कर दी गई, मतलब जैसे कि राज्य सरकार और स्थानीय सरकार। मतलब यहाँ पर केंद्र सरकार की शक्तियों को कम करते हुए राज्य सरकार के अधीन किया गया और राज्य सरकार केंद्र सरकार के अधीन नहीं रहेगी। इस प्रकार से प्रावधान किया गया। नेक्स्ट, ब्रुसेल्स में अलग सरकार। ब्रुसेल्स में भी अलग सरकार है और इसमें दोनों समुदाय का समान प्रतिनिधित्व है। फ्रेंच भाषाई लोगों ने ब्रुसेल्स में समान प्रतिनिधित्व के इस प्रस्ताव को स्वीकार किया, क्योंकि डच भाषाई लोगों ने केंद्र सरकार में बराबरी का प्रतिनिधित्व स्वीकार किया था। ब्रुसेल्स में भी तीसरे स्तर की सरकार कौन सी? एक सामुदायिक सरकार जिसे स्थानीय सरकार के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं ये क्या थी बेटा, सत्ता के बंटवारे की बेल्जियम मॉडल की मुख्य कुछ बातें या बेल्जियम जो है मॉडल की मुख्य विशेषताएँ। ठीक है बेटा। अब बेटा क्षैतिज वितरण, क्षैतिज वितरण और ऊर्ध्वाधर वितरण अंतर बताओ। तो पहले हम क्षैतिज वितरण के स्टेप लेते हैं। देखो बेटा, क्षैतिज वितरण में मैंने आपको बताया था विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा क्या कहलाता है, क्षैतिज वितरण। ठीक है। ऊर्ध्वाधर वितरण विभिन्न सत्रों के बीच सत्ता का बंटवारा ऊर्ध्वाधर वितरण कहलाता है। एक अंतर हो गया। सेकंड हम लेते हैं क्षैतिज वितरण की तरफ है। इसमें सरकार के विभिन्न अंग एक स्तर पर रहकर अपनी शक्ति का उपयोग करते हैं। इसमें सरकार के विभिन्न अंग एक स्तर पर रहकर अपने अपने शक्ति का उपयोग करते हैं। किसकी तरफ? क्षैतिज वितरण की तरफ लिखेंगे। ऊर्ध्वाधर वितरण की तरफ इसमें उच्च स्तर तथा निम्न स्तर की सरकारें होती है। ऊर्ध्वाधर वितरण की तरफ क्या लिखे हुए? इसमें उच्च स्तर तथा निम्न स्तर की सरकारें होती है। क्षैतिज वितरण की तरफ तीसरा स्टेप लिखेंगे। इसमें प्रत्येक अंग दूसरे पर नियंत्रण रखता है। इसमें प्रत्येक अंग दूसरे पर नियंत्रण रखता है, जबकि ऊर्ध्वाधर वितरण की तरफ लिखेंगे इसमें निम्न स्तर के अंग उच्च स्तर के अंगों के अधीन काम करते हैं। ऊर्ध्वाधर वितरण की तरफ क्या लिखे हुए? इसमें निम्न स्तर के अंग उच्च स्तर के अंगों के अधीन काम करते हैं। तो ये क्या है? क्षैतिज वितरण और ऊर्ध्वाधर वितरण में अंतर।
तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से जो जो मैंने आपको जो है टॉपिक समझाए, इन टॉपिक से संबंधित जो भी क्वेश्चन बनते हैं उन सभी क्वेश्चनों को अपने फेयर नोटबुक में राइट करना है आपने और लर्न करना है। बेटा इस वीडियो में मैंने जो है पॉलिटिकल साइंस का फर्स्ट चैप्टर सत्ता के साझेदारी वो आपको समझाया है। आई होप आपके समझ में आ गया होगा। इन सभी क्वेश्चनों को अपने फेयर नोट फेयर नोटबुक में राइट करना है, लर्न करना है। Okay, nice talking to you बेटा, थैंक यू.